नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बता दें कि आज रात्ते के 12 बजेशे माल लक्षमी और भगवान श्रिदेव चले आपकी राशी में और दोस्वों आने वाले 365 दिनों तक आप शबी की जुनकाल में आपके 6 बड़े में आ गया है जिए दोस्वों आपको बिता दें कि अब आपके जीवनकाल के शब से बड़े शपने शच होने वाले ही जो शपना आपके पूरे जिंदगी भर आप उन्हें याद रखेंगी जिए कोई छोटा शपना नहीं है जिनें लेकर आपको शपने में भी नहीं सोच presenting शल्डान रहने की curric was data दें कि पिछले कई शमीर्षे आपकी जुनकाल में पहुत शारे शरी से मोक्य आए हैं लें तो श्मोगी पर खरेंणी की कारण दोसदों जाने जाना में कुछ य Safe गरति हो जाती है जिनके कारण आपके विरूधी वर्ग कि आपके कारों में बढ़ाये टाल दे दोसदों और आपके कार्य खराब हो जाते ही तो दोसुट जहें आम आए-एश में आपको कॉंसु सी विष्यास बातों का ध्यान रखना है ताकि आपके कारियों में कोई भी अर्चने ना आए और दोस्तों जो बगवान शुन्देब और मालक्षमी का श्रबात है वह आप शुवी की जुनकाल में पूर नत्ह आपके जीवन को बदल दे जैन दोस्तों तो यह में कुछ विश्यस बातों का भी ध्यान रखना है तो दोस्तों आज की वीडियो को बिल्कुल ही मीशना करें और सुरू से लेकर अंसा तक ध्यान सी देखिएगा दोस्तों इसमें आप शबी महत्पुन जैनकरी को जानेंगे कि आश में आपको कौन-कौन शी बड़ी कुछ कभरी मिलने वाली है कौन सी बातों का ध्यान रखना है शाति आपकी लव लाइप स्वास्त के यह पारी जुन पर तेक्षित में कौन-कौन शी बड़ी बड़ी बदला होंगे शबी की जनकरें घुरों के गोचर पर अधारी थे जो कि दोस्तों आप शबी को जानना बहुत ही जरूरी है उसे पहले दो बात करते हैं कि भगवान शुन देव और मालक्षमी जब आपकी राशी में चले हैं तो दोस्तों अब आपके जुनकाल में आपको कौन-कौन शी बड़े खुशकबरी मिलने वाली है तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा क्यों वीडियो के मदमत में हम आपको जिने दोस्तों और आप कर लेंगे जिने अगर आप मात रिश्टून लेंगे तो दोस्तों आपके जुनकाल की शारी परिशानियां खत्म हो जाएंगी और मालक्षमी बगवान शुन देव का शुनकाल में बहुती बड़ा चमतकार इन दिनों होने वाले हैं जिया दोस्तों आप शुबी को बता दें कि नी जी या फिर वावशाइक कामों में आ रहे ही रुकाउटें अब दूर हो जाएंगी आपको बता दें कि अधिकतर शुमे परिवार के शाथ अराम तदर मुनरंजन में वैतित होगा आपसे समाज़िश बहतरिन होने शे घर का महल बियाश में पॉजिटिव बना रहेगा बगवान शुबी और मालक्षमी के श्रिवाश आर्थिक दिरिश्टेश चे आपके लिए आने वाला शुमे बहुत यादा अनुकुल रहने वाले हैं जिया दोस्तों हम आप शुबी को बता दें कि बगवान शुबी को बता दे रहेगी विद्यारतियों को अपनी शुब समचार मिलेश उनका मन बहुत यदा प्रशन रहेगा और दोस्तों याश में अपनी चमताओं और उड़्जाओं का भरपूर उप्योग करें भगवान शुर्देव और मालक्षमी कहते हैं कि याश में आपको हर कारियों में शु को बता दे कि भगवान शुर्देव और मालक्षमी के इस राशी में परवेश करने की कारण शुभाग और शुभन नाम के दो शुभ्योग आपके जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार करने वाले हैं जहें दोसों जिन से आपके जो भी नोक्री पेशा समझ जाए हैं जो दोस्तों शुएंग मालक्षमी और भगवान शुदेव के इस रवाशी मीडिया मार्केटिंग ऑनलाइन आदि जिसरी गत्युदियों पर थोड़ा ध्यान रखें आपको बता दे कि इनमें आपको बहुत यदा धनलाप मिलने की शंभावना ही बन रही है आपके लिए यश चल रहा था तो दोस्तों उन्हें शुल जाने को उत्तम शमय आ गया है क्योंकि यश्मे मालक्षमी और भगवान शुदेव का शुदेव के शाथ हैं जिसे दोस्तों आप शुदेव को बता दें कि विदेश आने के लिए जो भी कोशिश कर रहे थे दोस्तों उन्हों को शुदार देखने को मिलें कि कोई भी लिया गया जरूरी फैसला भुष में फायदयमन शाबित होने वाला है इसके दोस्तों याश्मी बिल्कुल भी कोई गलती ना करें और शमय शमय पर आप कोई अच्छी सोच जरूरु के जिस कार्यों में कारें उनके लिए जरूरु का जाब करते रहें जिए दोस्तों मालक्षमी और भगवान शंडेब का यहाँ शबसे महत्पुन मंत्र है तो दोस्तों शुबा शाम दिन रात जब हुष्ट के दिन में शमय निकालकर इन मंत्रों का मात नजाब करने शिए आप शिवी के जुनकाल में भगवान शंडेब और मालक्षमी की अश्रिम किरपा प्राप्त होती रहेंगी जिए दोस्तों शादी साथ आपको बता दें कि यह में दोस्तों के शिवी कारिक को करने से पहले उसके सबी पहलों पर उचित विचार विवर्श करना भी आपके लिए बहुत एदा आवश्यों होगा जिए दोस यश्मी उनके मन में श्वेंग भगवान श्रिंदेव और मालक्षमी एश्रा इक्चा सकती प्रकट करेंगे कि आपके परती उनकी इशारी दुष्ट भावनाएं खत्म हो जाएंगी जे दोस्तों और शमर्षिया का श्रमधान भी होगा आपको बतादें कि यश्मी शुत्रों को और अधिक मजबद बनाएं कुल मलाकर खुशी और शंतोस ब्राद दिन वहतित होगा जी अदोसों आपको बताया कि यश्मी मालक्षमी के अश्रिवास से परिवार में शुकद और अनुशासित माहौल बना रहेगा आर्थिक मामलों को मजबद करने के लिए यह जो श्रमे होगा आप शुबे के लिए बहुत ही सुब समय होगा बहुत ही लाभगारी श्रमे होगा दार्में शंस्ताओं श्रमंदी गत वीडियों में भी श्रमे वतित होगा जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होंगे फालतों बातों पर ध्यान हटा कर आपके राशी पर आजाए ज्या दोसों याश में रिष्टेदारों शुष्टेदारों कि शुष्टेदार के यहां धार्मिक उत्सव में जाने का प्रूरेम भी बनेगा कई फर्शा हुआ पेशा मिलने से आर्थिक सती और अधिक बहतर होंगी क्यों दोस्व मालक्षमी का अश्रिवाद यश में आपके जुनकाल पर पर रहे हैं तो दोस्व धन की आवक भी यश में आपकी बढ़ने वाली है पेशे से जुड़ी शमशाएं भी यश में आपके खत्म होने वाले हैं जिया दोस्व हम आप शुब बता दे कि भगवान शुनदेव और मालक्षमी का अश्रिवाद आप शुब के जुनकाल पर होगा कि घर के बदलाव शुमदी विजनाई बन रहे हैं तो दोस्व यश में शंपन होंगे और उन्हें जनाव में आपको शबलता प्राप्त होग में आपको बता दें कि दोस्व भगवान शुनदेव और मालक्षमी के आपकी राजशे पर बिरजमान होने के कारण शोच समझकर आपका लिया गया निरले कोई भी भयूश में नए रास्ते खोलेगा जिया दोस्व घर के अनुभीव यक्तियों की शलाह अवश लें क्यों दोस्व लोन लेने की युजना अगर बनाए हैं तो दोस्व चिंता ना करें जिसकारी के लिए आप लोन ले रहे हैं वह लाबदाएक शाब्त होगा या श्मय गरज्तितियां आपको या शंकेत दे रही है कि अपने वित्योजनाव शंबंदी कारियों पर ध्यान के अंदर रहेंगे और अपने अंदर एक नई उर्जा का भी आप शुनशार या श्मय महशूर करने वाले हैं क्योंकि दोस्व भगवान शुनदेव का श्रबात आप शिभी के शाथ रहेगा आपको बता दे कि दोस्व याश्मय बगवान शुनदेव कहते हैं कि कुछ बातों का लेने से बच्चे आप किसी दूइदा में बूरी तरह परशकते हैं तो दोस्व भूल कर भी इसे इनसान पर विश्वास न करें जिसका अशर आपकी परवार पर भी परशकता है बच्चे पढ़ाई पर धियान दें ये आपके लिए बहुत यदा लाबगार शुनदेव के आने वाले शुमी में आपका जो लव लाइब का जीवन होगा घर पिरवार में शुक और शांती बरा मोहल बना रहेगा परंतु विवातर शुमन्दों का परवाव आपके घर की शुक शांती पर भी पढ़ सकता है शांती शिवात करें दोस्तों सभीश मरिशाओं का हल आक को करना क्या है कि कारिए उस्षास्त डियान रखना है कि योगा व्ययान या फिर मेडिश न एक दोस्तों के आखरी में बगवान शुंदीब और मालक्षप्स solution के लिए एक बहुत ज्या ज्यान कि कि शांशों का में एतबार करूं जो अंत में मेरा शाथ छोड़ जाएंगी किछ धन का में एहंकार करूं जो अंत में मेरे प्राणों को बचा नहीं पाएगी किछ तन पे में एहंकार करूं जो अंत में मेरी आत्मा को बोज भी ना उठा पाएगा भगवान की अदालत में वकाल देजाए तो दोस्तों वह सजा आपको भुगत नहीं पड़ती है तो दोस्तों शुभा शाम नित्य आपको भगवान शुदेव और मालक्षमी का अश्मरन करना है आपके जुनकाल में मंगलकारी स्थिती बनती रहेगी तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज को यह वीडियो